कई लोग ऐसे होते हैं मानते ही नहीं, और कुछ फिर कुछ ऐसे भी होते हैं मानते हैं तो अर्थ का अनर्थ भी कर देते हैं। चार लोग वो गए थे काशी में पढ़ने के लिए। अब पढ़ने के लिए गए तो सही, पर उन्होंने मानो नीति वाक्य केवल रट लिए, उनका अर्थ क्या है, कैसा है, इसका विचार नहीं किया, बस रट लिया। सोचा कि अब तो अपन पढ़ लिख गए खूब, अपने गांव को चलें, बहुत समय हो गया। निकल पड़े चारों। महत्वपूर्ण नीति वाक्य याद कर लिए थे कि गांव में कोई पूछेगा क्या पढ़कर आए तो उनको बताएंगे। सफर लंबा था, चलते जा रहे थे, चलते चलते वो एक चौराहे पर पहुंचे। अब अपने को किधर जाना है, दाएं जाना है, बाएं जाना है, सीधे जाना है, किधर जाएं अपन? अपने गांव का रास्ता अब इसमें से कौन सा, अब गलत रास्ते पर जाएं कहीं और न पहुंच जाएं, क्या करें? इतने में देखा कि एक रास्ते पर बहुत से लोग जा रहे थे, कोई मर गया था, उसको कंधे पर ले जा रहे थे, कुछ भीड़ साथ में थी। तो एक ने कहा, भाई देखो मुझे नीति वाक्य याद आ रहा है, महाजनो येन गतः स पंथा। अब महाजनो येन गतः स पंथा, इसका अर्थ यह होता है कि महापुरुष जिस मार्ग से गए हैं हम उस मार्ग से जाएं। पर इन्होंने इस नीति वाक्य का अर्थ क्या किया, अनर्थ कर दिया। महाजनो येन गतः स पंथा मतलब ज्यादा लोग जिस रास्ते से जा रहे हो उस रास्ते पर चलते जाओ। अब वो शमशान में जा रहे थे, ज्यादा लोग थे, कुछ बड़ा आदमी मरा होगा, तो इनके पीछे चारों लग गए, पहुंच गए शमशान में। अब अरे अपन तो शमशान में आ गए, अब यहां से कहां जाएं, अब तो रास्ता मालूम नहीं इससे आगे का। तो दूसरा नीति वाक्य याद आया एक को, दूसरे को। उसने कहा भाई नीति वाक्य ये कहता है, राजद्वारे शमशाने च यस्तिष्ठति स बांधवः। राजद्वार में और शमशान में जो खड़ा हो पहले से वही अपना बंधु है। तो अपन यहां शमशान में आए हैं, तो यहां पहले कौन खड़ा था? देखा दूर एक गधा खड़ा था, उसके पास गए।
दो जने गले के तरफ खड़े रहे कान के पास, दो जने पीछे पूंछ सहलाने लगे कि हमारे प्यारे बंधु राजद्वारे च शमशाने यस्तिष्ठति स बांधवः, तुम ही हमारे भाई हो, बताओ हमारे घर का रास्ता कौन सा है। अब गधा क्या रास्ता बताए, दो लत्ती ऐसे जोर से जमाई, धमाधम चारों को दूर फेंक दिया। बेचारे बड़े परेशान हुए, कपड़े साफ करते हुए, धूल झाड़ते हुए आगे चलते गए, चलते गए, तो रास्ते में एक नदी पड़ी। अब नदी कैसे पार करें, नाव भी नहीं है, पानी कितना होगा क्या पता, अपने को तो ठीक से तैरना भी नहीं आता। तो देखा कि केले के कुछ बड़े बड़े पत्ते बहते हुए आ रहे थे। तो तीसरा नीति वाक्य याद आ गया तीसरे को। उसने कहा आगमिष्यति यत्पत्रम तदस्मांस्तारयिष्यति, बहता हुआ पत्ता आ जाए तो उसी को तारने वाला समझना चाहिए। अरे राम, बहता हुआ पत्ता आ जाए तारने वाला, रूप संकेत है कि भाई कलयुग में भवसागर से तरने को भगवान का छोटा सा नाम, भले छोटा सा लगता है पर वो तारने में सक्षम है। आपको आश्चर्य होगा सुनकर, मध्य प्रदेश में एक, एक गांव में एक आदमी एक अपने खेत में काम कर रहा था, तीन साल का बच्चा खेल रहा था, उसकी माँ रसोई घर में खाना बना रही थी। बच्चा तीन साल का खेलते खेलते पनघट बिना के कुएं में जा गिरा। माँ को पता नहीं, बाप खेत में है। चाची थोड़ी देर के बाद कुएं पर पानी भरने को आई, बच्चे को देखकर शोर मचाया, बाप आया, माँ आई, पड़ोसी आए, जैसे तैसे करके बच्चे को बाहर निकाला। बच्चे को पूछा कि बेटे तुम कितनी देर से अंदर थे? बोले चाची ने देखा उसके भी काफी देर पहले से अंदर था। तो बोले तुम डूबे नहीं, पानी तो गहरा है। बच्चे ने अपने गले में गुरुजी के चित्र वाला लॉकेट था, वो हाथ में पकड़कर कहा कि मैं कैसे डूबता, ये जो मेरे साथ थे इसलिए मैं डूबा नहीं। वो बच्चा आज साढ़े पांच छह साल का हो गया होगा करीब करीब। कैसी भक्ति की महिमा निराली है। अब उनके जीवन में तो ऐसा कुछ था नहीं, रट लिए थे नीति वाक्य, आगमिष्यति यत्पत्रम तदस्मांस्तारयिष्यति, जो पत्ता बहता हुआ आए उसी को तारने वाला समझना चाहिए, उद्धार करेगा। सो चारों ने एक एक पत्ता छलांग लगाई कि पत्ता पकड़ लिया। अब केले का पेड़ का पत्ता देखा होगा आपने, वो कोई तारेगा आदमी को? जैसे तैसे करके दो तो निकल गए, एक और हाथ पैर हिलाकर निकल रहा था, वो भी बस पहुंचा। चौथा डूब रहा था, तो उसको एक और नीति वाक्य याद आया कि सर्वनाशे समुत्पन्ने अर्धम त्यजति पंडितः, सब कुछ नाश हो रहा हो तो उससे तो अच्छा है आधा बचा ले, आधा छोड़ दे, वो पंडित है। इसने क्या किया, उसको बालों से पकड़ा और गर्दन काट दी। बोले आधा तो बच जा, आधा जाए भले।
सर्वनाश समुत्पन्ने अर्धम त्यजति पंडितः, वही पंडित है कि आधा तो बचा ले, चल भाई तू आधा बच जा, काट दिया। अब आप सोचो क्या हुआ होगा। नीति शास्त्र पढ़े हुए हैं, नीति के वाक्य याद किए हुए हैं, वाह रे वाह। बिना गुरु के उद्धार नहीं है। पहले हम एक, एक भजन गाते थे छोटा सा सत्संग में, सब ग्रंथों का सार यही है, गुरु बिना उद्धार नहीं है। अब एक तो मर गया, बाकी बचे तीन। जो बचे सो जैसे तैसे एक गांव में पहुंचे। अब गांव के लोग उनको विद्वान समझकर अपने अपने घर ले गए। एक को कोई ले गया, दूसरे को कोई ले गया, तीसरे को कोई ले गया। भाई आप थके मांदे आए हो, चलो आपके लिए भोजन बनाते हैं। बनाया तो एक के घर लंबी वो बनाई थी, सेवई बोलते हैं, क्या बोलते सेवई बोलते हैं ना, बड़ी बड़ी पतली पतली, वो सेवई बनाई थी। दूसरे के घर बड़ी बड़ी पूड़ियां बनाई थी। तीसरे के घर मालपुए बनाए थे छिद्र वाले। अब तीनों ने सोचा कि भाई इसमें कोई खोट तो नहीं है। सेवई वाले को याद आया कि भाई दीर्घसूत्री का हमेशा नाश होता है, दीर्घसूत्री विनश्यति। दीर्घसूत्री माने, अब दीर्घसूत्री विनश्यति का अर्थ यह होता है कि थोड़े समय में जो काम हो सकता है उसमें ज्यादा समय ना लगाए, आलसी ना बने, प्रमादी ना बने, प्रमोदी बने। पर उसने अर्थ यह किया दीर्घसूत्री विनश्यति, ये बड़ी लंबी चीज सेवई जो खाएगा उसका विनाश हो जाएगा, सो मैं तो सेवई नहीं खाऊंगा भाई। भूखा बैठा रहा। दूसरे के सामने बड़ी बड़ी पूड़ियां पड़ी थी, उसने पूड़ी देखी तो सोचने लगा कि नीति वाक्य क्या है, अति विस्तार विस्तीर्णम तद भवेन्न चिरायुषम। अति विस्तार विस्तीर्णम तद भवेन्न चिरायुषम, माने बहुत फैली हुई चीज का सेवन करने वाला अल्पायु होता है। इसका अब अर्थ तो यह था कि जो ज्यादा संसार में ही हाय हाय करता रहेगा, ज्यादा संसार की चिंता करता रहेगा, जल्दी मर जाएगा। जैसे रॉकफेलर को स्वामी विवेकानंद ने कहा, तुम चिंता छोड़कर जरा खुले हाथ दान करना सीखो, उदार दिल से। अब इस अर्थ में कहा गया, इसने ये अर्थ लगा लिया कि बड़ी चीज नहीं खाना, बड़ी बड़ी पूड़ियां थी छोड़ दी, भूखा मरा। अब तीसरे के सामने मालपुए बने हुए पड़े थे, मावे के बढ़िया देसी घी में बने हुए छिद्र वाले। अब उसको नीति वाक्य याद आया, छिद्रेष्वनर्था बहुली भवंती, माने छिद्र से बहुत अनर्थ होते हैं। अरे छिद्रान्वेषण वृत्ति से अनर्थ होते हैं, दूसरों के दोष देखने की जो गंदी वृत्ति है उससे अनर्थ होता है।
सासू बहू का दोष देखे, बहू सासू का दोष देखे, बेटा बाप का दोष देखे, भाई बहन का दोष देखे, क्यों एक दूसरे का ये ये छिद्रान्वेषण वृत्ति विनाश करती है। अब नीति वाक्य तो ये कह रहा था, पर इसने सोचा कि नहीं, मालपुए छिद्र वाले हैं, नहीं खाएंगे। छिद्रेष्वनर्था बहुली भवंती, सो उसने भी नहीं खाया। तीनों भूखे चले गए, परेशान परेशान हो गए। अब ऐसे नीति वाक्य किस काम के? इससे तो वो साधक अच्छा जो सदगुरु से मंत्र दीक्षा लेकर रोज उस मंत्र का जप करते हैं, वो बड़े बुद्धिमान हैं। बाकी ये तो आप देख रहे हो नीति वाक्य रटे हुए क्या हालत हुई इनकी। एक को तो मार डाला बेचारों, बेचारे को। तो बड़ भागी वे होते हैं जिनके जीवन में सदगुरु का सानिध्य होता है और गुरु की दीक्षा होती है। हनुमान जी कहते हैं कि रावण, यद्यपि मैं तुमको इतनी अच्छी बातें कह रहा हूं, तुलसीदास जी लिखते हैं यद्यपि कही कपि अति हित वाणी, हनुमान जी ने अति हितकर वाणी कही थी। भक्ति विवेक विरति नय सानी, हनुमान जी की वाणी भक्ति से भरी हुई थी, विवेक से भरी हुई थी, वैराग्य से भरी हुई थी, पर रावण पर उसका अच्छा असर ही नहीं हुआ। हनुमान जी तो वही हैं, लंकिनी के सिर पर मुक्का मारा तो भी वो बदल गई, उसको उपदेश नहीं दिया लंकिनी को, उसके सिर पर तो जोर से मुक्का मारा था तो भी वो बदल गई। अब रावण को तो इतनी अच्छी अच्छी सीख दी फिर भी वो नहीं बदला। तो कई लोग ऐसे होते हैं, उनको आप कितनी भी अच्छी सीख दो पर अड़े रहेंगे अपनी जिद पर।